Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग से शरबत की रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे milkshake शरबत। तो आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बहुत ही टेस्टी सी आज की रेसिपी है, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम जेली बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो पैकेट जेली के लिए हैं इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इसे किस तरह से बनाना है इसके सारे इंस्ट्रक्शंस जो है बॉक्स के पीछे लिखे हुए रहते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में 400 ml पानी लिया है। तो हम दो पैकेट्स बना रहे हैं तो उस हिसाब से हमें इसमें 800 ml पानी डालना है। तो पानी हल्का गर्म हो जाए उसके बाद यहाँ पर हम दोनों पैकेट्स जो जेली के हैं इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर दोनों पैकेट्स हमने ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे गैस का फ्लेम ऑन करके। तो गैस का फ्लेम जो है हमें वो हाई ही रखना है जब तक कि ये जो जेली क्रिस्टल्स हैं ये अच्छे से इसमें घुल ना जाए। तो तकरीबन हमें चार से पाँच मिनट तक इस मिक्सचर को पकाना है। उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे और इस जेली के मिक्सचर को अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल ठंडा हो चुका है हमारा जेली का मिक्स मिक्सचर। तो यहाँ पर मैं इस तरह से कंटेनर में इसे जमाऊंगी तो ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आधा मिक्सचर मैं इसमें डाल रही हूँ, बाकी का बचा हुआ जो मिक्सचर है मैं कटोरी में जमा लूँगी। उसके बाद हम इसे इस तरह से पैक करके फ्रिज में रख लेंगे। तो तकरीबन एक घंटा लगता है जेली को सेट होने में। तो जब तक जेली सेट होती है तब तक हम यहाँ पर sabja को भिगो लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच sabja के सीड्स लिए हैं। अब इसमें हम पानी डाल करके इसको मिक्स करके अच्छे से 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि sabja के जो बीज है अच्छे से फूल जाए। तो देखिए 15 मिनट बाद हमारे sabja बनकर रेडी है। तो इसे भी हम रख लेंगे साइड में। उसके बाद यहाँ पर एक घंटे बाद मैंने जेली को निकाल लिया था फ्रिज में। तो देख लीजिए बहुत अच्छे से जो है हमारी जेली सेट हो चुकी है। अब हम जेली को कट कर लेंगे। तो इस तरह से मैं इसे क्यूब्स में कट कर लूँगी, छोटे छोटे टुकड़ों में। तो पहले इस तरह से हम स्टैंडिंग लाइन, उसके बाद इस तरह से स्लिपिंग में इसे कट कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छे से जो है हमारी जेली सेट होकर रेडी है। अब हम जेली को भी रख लेंगे साइड में। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध लिया है। तो दूध को मैंने पहले ही एक बार बॉईल कर लिया है। तो दूध में मैंने दो चम्मच चीनी डाल करके इसे बॉईल किया था। उसके बाद इसको मैंने फ्रिज में अच्छे से चिल्ड कर लिया है। अब हम इसमें शरबत डालेंगे। तो शरबत आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, रूह अफ़ज़ा या रोज़ शरबत कोई भी। उसके बाद यहाँ पर मैं इसे ग्राइंडर से थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चम्मच से भी हेल्प करोगे तो भी इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो यहाँ पर जो है अच्छे से शरबत जो दूध में मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें जो हमने sabja के सीड्स भिगोए हुए थे वो डालेंगे। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैं दो चम्मच डाल रही हूँ, बाकी का मैं साइड में रख लूँगी। तो यहाँ पर sabja के सीड्स अच्छे से इसमें मिक्स हो चुके हैं।
अब जो हमने जेली को छोटे छोटे पीसेस में कट किया हुआ था, वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा जो है टेस्टी सा इंटरेस्टिंग सा मिल्क शरबत बनकर रेडी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आप एक बार बनाएँगे तो बार बार इसे चीज़ की डिमांड होगी। और इसे अच्छे से डेकोरेट कर लेंगे थोड़े से पिस्ता के टुकड़ों के साथ। तो बस सर्व करेंगे ग्लास में। रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe कर दीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.